तो वही है सर कि जब अच्छा प्राइस आपको मिलेगा तो सिचुएशन शायद अच्छी ना हो। नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश गुप्ता आपका स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो के अंदर। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक्सटेंशन रोड और अपर एक्सटेंशन के ऊपर जो सेक्टर आते हैं, सेक्टर 63, 63A, 65, 62 और 67 सेक्टर्स की, कहां पर आज कई सारे प्रोजेक्ट्स अंडर कंस्ट्रक्शन के अंदर हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बिरला की। बिरला के फ्लोर्स आते हैं, अडानी के फ्लोर्स आते हैं, इसके अलावा आपका तिरहान के फ्लोर्स आते हैं इस लोकेशन के ऊपर। वहीं आगे चलते हैं तो सिग्नेचर ग्लोबल का अफोर्डेबल भी है, लग्जरी सेगमेंट का भी इनका एक अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है, उसकी भी कंस्ट्रक्शन जानेंगे। साथ साथ बिरला का एक नया लॉन्च आया था, उस पर कितना काम हो चुका है, वहाँ हाई टेंशन वायर जा रही थी, क्या वो अंदर गई है अभी तक, वो भी हम चेक करेंगे इस वीडियो के अंदर। साथ साथ टार्क का नया प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है, उसकी लोकेशन आपको दिखाऊंगा। फिर हम चलेंगे डीएलएफ आर्वर की कंस्ट्रक्शन अपडेट देखेंगे। उसके बाद हम जाएंगे एमआर ओसिस की तरफ कि उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई है कि नहीं हुई है, वो भी आपको दिखाने वाला हूं। साथ साथ एम थ्री एम का जो नया लॉन्च आया है, जो कि गोल्फ स्टेट के अंदर आया है, अल्टीट्यूड करके जो उसका लॉन्च है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे कि उसकी लोकेशन कैसी दिखती है। और इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि बहुत मज़ा आने वाला है आप लोगों को। आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं आपको अगले एक महीने के अंदर गुड़गांव का हर एक कोना अपने ड्रोन से दिखाने वाला हूं, हर एक सेक्टर कवर करने वाला हूं, जिससे कि आपको मिल जाएगी परफेक्ट अंडरस्टैंडिंग कि गुड़गांव में आपको कहां पैसे लगाने हैं, कहां से पैसे निकालने हैं और किस तरीके की मार्केट रहने वाली है, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, बाकी हम लोग चलते हैं, दिखाते हैं आपको। <clears throat> ये जो आप देख पा रहे हैं सेक्टर 61 की वही लोकेशन है जहां मैंने अपने प्रीवियस एक वीडियो भी डाला है, जहां पर हमने बात करी थी सेक्टर 61 और 58 की कंस्ट्रक्शन अपडेट। सामने वाला 58 है जहां आपको महिंद्रा दिखाई दे रहा है, कॉन्शियंट दिखाई दे रहा है। इसका डिटेल वीडियो मैं बना चुका हूं, स्मार्ट वर्ड भी उसके अंदर मैंने कवर किया हुआ, तो उसका लिंक मैं आई बटन दे दूंगा, वहां जाके आप एक बार चेक कर सकते हैं। पूरी की कंस्ट्रक्शन अपडेट भी उसके अंदर मैंने आप लोगों को दिखाई है। ये वो लोकेशन है, सामने आपको दिखाई दे रहा है ट्रम्प टावर। हम वहां तक लेके चलेंगे अपने इस ड्रोन को और पीछे की साइड से लेके चलेंगे, जिससे कि जहां पर मेजर कंस्ट्रक्शन हो रही हैं। इस रोड के ऊपर भी हम आएंगे, बाद में आएंगे, पर अभी हम आपको दिखाते हैं 63 सेक्टर के अंदर ये जो आप देख रहे हैं, ये बेसिकली अनंतराज एक डेवलपर है, उसकी ही सारी लैंड बैंक थी। उसने इस लैंड बैंक के ऊपर बहुत सारा का जो लैंड था वो दूसरे डेवलपर्स के साथ में कोलैबोरेशन कर लिया और उसके साथ साथ यहाँ पर उन लोगों ने फ्लोर्स निकाले, कई कई लोग हाई राइज भी वर्किंग भी कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं पारस का छोटा सा एक कमर्शियल है, शायद वो आएगा, और उसी के पीछे आईरियो के प्लॉट्स पड़े हुए थे। इस लोकेशन पे हम चलते हैं, ये सारा का सारा आईरियो के ही प्लॉट्स हैं, आईरियो अडानी के प्लॉट्स आते हैं बेसिकली इस लोकेशंस के ऊपर।
आप यहीं से हम आपको पीछे लेके चलते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं इसको बेसिकली आईरियो के प्लॉट्स बोलते हैं। इसी लोकेशन पे हम आगे चलते हैं। आप जो देख पा रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड के अंदर कैपिटल, कैपिटल एक ऐसा डेवलपर है गुड़गांव का जिसने, आप ये मान के चलें, अपने पास में इतनी बढ़िया बुक्स बना रखी हैं। बुक्स का मतलब है उन लोगों ने पहले जो प्रोजेक्ट जितने भी अपने लॉन्च किए वो बेचे नहीं, अपने पास रखे, उनको प्रॉपर लीज करा, मंथली एश्योरेंस रेंटल उन्होंने क्रिएट करा अपने लिए। तो एक बहुत अच्छा इनफ्लो जो है मनी का वो हर महीने इनके पास आता है। राइट हैंड साइड में आप देख रहे हैं बिरला का ये प्रोजेक्ट आता है, बिरला नाव्या का। आ, चारों फ्लोर्स ऊपर तक बन चुके हैं। और ये जो आप देख पा रहे होंगे लेफ्ट हैंड साइड में इस लोकेशन पे जो ग्रीन कलर का पैच दिख रहा है आपको, ये लोकेशन आती है वाइट लैंड की। यस, यहाँ पर भी एक आएगा ऑफिस कि कुछ ना कुछ इस लोकेशन को वर्किंग होगी, जितना भी ग्रीन पैच आप देख पा रहे हैं। बैक साइड के अंदर एक प्रोजेक्ट आने वाला था पर अभी उसके ऊपर संकट हैं, शायद उसको लाइसेंस नहीं मिला है हाई राइज का। और ये जो आप देख पा रहे हैं नीचे एक और हाई बेसिकली कमर्शियल उन्होंने बनाया हुआ है, नीचे हाई स्ट्रीट मार्केट है, ऊपर आपके ऑफिस स्पेस उन्होंने बनाए हुए हैं। ये रेसिंग ट्रैक और बैक साइड के अंदर आप देखें क्रिकेट स्टेडियम भी है इस लोकेशन के ऊपर। सामने ग्वाल पहाड़ी आपको दिखाई देती है। तो अभी मैं कैमरे को दूसरी तरफ आपको घुमाता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि कैसा दिख रहा है अदर साइड ऑफ एरिया। ये बेसिकली इसलिए भी दिखाया क्योंकि इसी लोकेशन के ऊपर बिल्कुल राइट ऑफ साइड में आप अगर देखेंगे, ये पूरा जो ग्वाल पहाड़ी का जो व्यू है ना, ये आपको मिलेगा एक नया अनंत राज का अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है। जो ब्लू बैरिकेटिंग आप देख रहे हैं ना, ये जहाँ पर मैं खड़ा था ना, मेरा ड्रोन जहाँ पर है बिल्कुल नीचे, ये ब्लू बैरिकेटिंग और जो आपको डिगिंग का काम दिख रहा है, ये एग्जैक्ट इस लोकेशन के ऊपर आने वाला है अल्ट्रा लग्जरी हाई राइज, जिसके अंदर बहुत ही लिमिटेड पैच है, ये पाँच से छः एकड़ का पैच है इस लोकेशन के ऊपर। तो एग्जैक्ट लोकेशन वही थी जब मैं ड्रोन से अपने दिखाने की कोशिश कर रहा था कि अगर आप यहाँ से अरावलीज का व्यू देखेंगे तो कैसा लगेगा। ये पूरा का पूरा अनंतराज का ही लैंड बैंक था। यहाँ पर बिरला के साथ कोलैबोरेशन किया, आगे चले तो उनके खुद के फ्लोर्स बने हुए हैं। एक नया कोई डेवलपर है और जो भी फ्लोर्स बनाते हैं उनका ये छोटा सा उनको ये प्लॉट दिए हुए थे, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मान के चलें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, अप्रॉक्सीमेटली पच्चीस से तीस प्लॉट के ऊपर इन्होंने फ्लोर्स बनाए हैं और अच्छे फ्लोर्स बना के तैयार खड़े कर दिए हैं। अच्छी टिकट साइज़ के अंदर मतलब दो करोड़ के आसपास में चीज़ें मिलती हैं। अगर किसी को थ्री बी एच के दो करोड़ के आसपास में चाहिए तो floors is the good option. इस लोकेशन पे और कुछ तो मिलता नहीं, नीचे आप बिरला का देख ही रहे हैं। और इसके अलावा मैं अगर आपको दिखाने की कोशिश करूं, ये अनंतराज के बने हुए हैं, बाकी प्लॉट काटे हुए हैं। प्लॉट यहाँ पे दीनदयाल के भी इन्होंने काटे हुए हैं। जो जितना ये आपको दिख रहा है लो राइज वाले, ये सारे दीनदयाल के अंदर आते हैं। ये दीनदयाल का ही पूरा का पूरा है इनका ऑप्शन।
ये जो आप देख पा रहे हैं ये सारे अनंतराज के कटे हुए हैं, पुराने एफएआर के ऊपर हैं, कुछ नए एफएआर के ऊपर इनके पास प्लॉट हैं जो आपको खाली प्लॉट दिख रहे हैं। ये राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ दिख रहा है, ये खाली प्लॉट है। यहाँ पर इनके अभी हाई राइ सॉरी लो राइज ही आएंगे, बट वो नए एफएआर के ऊपर आने थे क्योंकि फ्लोर वाइज अभी बंद हो गया है, चार फ्लोर बना नहीं सकते तो इसकी वजह से रुका हुआ है। तो जैसे वो आएगा तो आपको दिखेंगे। प्लस यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ आईरियो। आईरियो का ये प्रोजेक्ट आज काफ़ी चर्चा में है क्योंकि आसपास में यही एक अच्छा प्रोजेक्ट है जो रेडी है और यहाँ ऑपरेशनल है। और इसके अंदर भी अगर आप लोग अपनी कोई यूनिट आपके पास है, आप चाहते हो इसे रेंट आउट कराना या आ, सेल करना, तो आप लोग इसे सेल कर सकते हो, रेंट आउट भी कर सकते हो मेरे थ्रू। साथ साथ में अगर कोई इंसान अपने लिए देख रहा है इसके अंदर रेंट पे या रीसेल के अंदर, तो वो भी देख सकता है। सामने आपने देखा ये एक्सटेंशन का एक्सटेंशन है और अभी हम एक्सटेंशन के एक्सटेंशन के एक्सटेंशन पे चल रहे हैं। सामने आज जो देख पा रहे हैं ये सारे के सारे वो प्लॉट्स आते हैं, मैंने आपको जो बताया था ये सारे के सारे आईरियो के प्लॉट्स आते हैं। पीछे तक आप जो देख पा रहे हैं, पीछे वाला अनंतराज का है और ये सामने आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर जो पीछे नीचे आपने देखा था तिरहान के फ्लोर्स हैं। ये तिरहान ने काफ़ी अच्छा काम किया है और तिरहान का एक नया लॉन्च भी आने वाला है सोना के अंदर। तो मैं आप लोगों को सोना का जो मेरा वीडियो आने वाला है उसके लिए आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो। आप जो सामने देख पा रहे हैं एक अफोर्डेबल बना हुआ है। ये अफोर्डेबल भी बिल्कुल आ, सही लोकेशन के ऊपर है, इसकी कनेक्टिविटी बैक साइड से है, बट एक्चुअल में ये है तो एक्सटेंशन का ही पार्ट। आप जो देख रहे हैं सारा का सारा जो लैंड है वो अभी राइट now खाली है, पर ये सारा का सारा अनंतराज के पास आता है। और आने वाले टाइम के अंदर यहाँ पर आपको नए कोलैबोरेशन दिखाई देंगे, नए प्रोजेक्ट लॉन्च होते नजर आएंगे, क्योंकि एक्सटेंशन रोड के ऊपर बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को नए नए प्रोजेक्ट्स आते हुए दिखेंगे। Because market के अंदर अभी कहीं से भी नरमी नहीं है। जो बहुत सारे लोग आज कहते हैं गुप्ता जी चीज़ें बहुत महंगी हो गई हैं, आगे चल के क्या होगा, पर मैं मेरी नज़र से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर काफ़ी अपॉर्चुनिटी छुपी है। सामने आप जो देख पा रहे हैं वो बिरला है। बिरला के फ्लोर्स बन के तैयार हो गए। यहाँ पर अगर किसी को रेंट के अंदर कोई चीज़ करनी है अपनी तो कनेक्ट कर सकता है, किसी ने अगर इसके अंदर बाय करना है तो कनेक्ट कर सकता है, और कोई चीज़ अगर रेंट आउट करवानी है और लेनी है रेंट के ऊपर तो भी कनेक्ट कर सकता है। साढ़े तीन सौ गज के अंदर ये फ्लोर्स आते हैं। और सामने भी आप जो देख रहे हैं छोटा सा पैच, वो भी बिरला के ही फ्लोर्स हैं। और उसके बैक साइड के अंदर आप जो देखेंगे वो फ्लोर्स आते हैं आपके सिग्नेचर ग्लोबल्स के। सिग्नेचर ग्लोबल का ये आपका हाई राइज है जो कि अफोर्डेबल के अंदर आता है। AIPL का आपने कमर्शियल देखा ही कॉर्नर के ऊपर आता है, वो भी ऑलमोस्ट बन के तैयार है। अफोर्डेबल का भी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुका है। जिन लोगों ने यहाँ पर 25-30 लाख रुपए लगाए थे आज उनकी चांदी हो चुकी है और बहुत अच्छा एप्रिसिएशन ये। और ये हाई टेंशन वायर नीचे जा चुका है, तो आप जो सामने देख पा रहे हैं ये हाई टेंशन का वायर था, नीचे चला गया था। बिरला का यहाँ पर बहुत ही लो डेंसिटी का प्रोजेक्ट आना है, जहाँ पर इनके फ्लोर्स आने हैं, बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया हुआ है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं इस वाले प्रोजेक्ट के अंदर तो कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत बढ़िया अपना काफ़ी लैंड बैंक ओपन है, काफ़ी अच्छा ग्रीन इसके अंदर रहेगा, बहुत ही लो डेंसिटी का प्रोजेक्ट है। और जो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर आप देख पा रहे हैं ये टार्क आता है, और राइट हैंड साइड के अंदर जो फ्लोर्स आपको दिख रहे हैं वो आते हैं अडानी के फ्लोर्स, और अडानी के फ्लोर्स भी ऑलमोस्ट सारे बन के तैयार खड़े हैं। इसके अंदर भी अगर आप लोग कुछ रेंट के अंदर देखना चाहते हैं तो कनेक्ट कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो दिखाई दे रहा है, जो बंगलोज बने हुए हैं या इंडिविजुअल विला बने हुए हैं, ये आते हैं अनंतराज के ही एक सेक्टर है 63 ए के अंदर जो आपको आगे मिलता है। ये जो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर आप देख रहे हैं ये टार्क है डेवलपर। तो इसका जो दिल्ली का प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था अभी शादीपुर के ऊपर, उसी तर्क के ऊपर, उसी तरह कैटेगरी की लग्जरी ये लोग देने वाले हैं। मैं आप लोगों को अनंतराज का सेक्टर दोबारा से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ इंडिविजुअल विला काफ़ी बने हुए हैं और इसके अंदर काफ़ी प्लॉट अभी खाली पड़े हैं। डेवलपर ने यहाँ पे प्लॉट और विला, फ्लोर्स और काफ़ी अच्छे से यहाँ पर डेवलपमेंट अपने लेवल पे की थी और अब बाकी तो सारा बिका हुआ है, सारे प्लॉट्स बिके हुए हैं। तो अगर किसी की कोई क्वेरी हो रिगार्डिंग फॉर this तो कनेक्ट कर सकता है। और यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा व्यू भी दिखाता हूँ कि पीछे का व्यू कैसा आएगा। ये मैंने ड्रोन इसलिए इस तरफ घुमाया है जिससे कि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग लग पाए कि ये जो एक्सटेंशन वाला जो पार्ट है, एक्सटेंशन के अंदर ये जो सेक्टर आता है जो कि पूरा का पूरा अनंतराज का सेक्टर है, तो वहाँ पर कैसे फ्लोर्स बने हुए हैं या बंगलो बने हुए हैं। बेसिकली यहाँ पे उन्होंने विला बना के बेचे हुए थे। और जो राइट हैंड साइड के अंदर आप देख रहे हैं वो आपको टार्क वाली लोकेशन दिखाई देती है। मैं अभी अडानी के फ्लोर्स के ऊपर से उड़ रहा हूँ और मैं आपको लेके चल रहा हूँ सीधा डीएलएफ की कंस्ट्रक्शन दिखाने। नाउ हम पहुँच गए हैं आरवर। आरवर आपको दिखाता हूँ, आरवर का ये टावर कौन सा वाला है। ये तीन का पैच है, इस तरफ आपको तीन टावर दिखाई देंगे, सामने आपको तीन टावर दिखाई देंगे। और अगर मैं बात करूँ तो बेसमेंट के इनके एक लेवल, दो लेवल की बेसमेंट कंप्लीट हो चुकी है और माइट बी स्टिल की तैयारी हो चुकी है और फर्स्ट फ्लोर की वर्किंग कर रहे हैं। तो जितनी कंस्ट्रक्शन में हमें समझ में आ पा रहा है, अभी मैं आपको और दूसरे एंगल से भी दिखाने की कोशिश करूँगा। ये वो सामने रास्ता है, सीधा निकल जाता है इसी सोसाइटी से रास्ता, ये डिवाइड भी हो रहा है। पीछे आप जो बीच में 24 मीटर का रोड देख रहे हैं, ये रोड से डिवाइड था ये रास्ता। तो कंस्ट्रक्शन फुल स्विंग चल रही है और ये टाइम से डीएलएफ का बेसिकली यही है कि जो टाइम लेते हैं उस टाइम के अंदर डिलीवर करके देते हैं। कॉन्ट्रैक्टर बहुत स्ट्रांग है, आलू वाले कॉन्ट्रैक्टर बहुत अच्छा कॉन्ट्रैक्टर है, तो जल्दी ही टाइम से पहले ही देने की इनकी पूरी कोशिश रहेगी। छः के छः टावर्स के ऊपर अगर मैं बात करूं तो आपका राइट हैंड साइड के अंदर जो है उसके अंदर फर्स्ट फ्लोर का काम हो चुका है या फर्स्ट फ्लोर का लेंटर डल चुका है, उसके ऊपर के लेंटर की वर्किंग चल रही है। और लेफ्ट हैंड साइड वाले आप जो अभी देखेंगे, मैं अभी ड्रोन घुमा के लेके आता हूँ, आपको बेटर आइडिया लगेगा।
तो अगर आरवर के अंदर भी आप लोग कोई यूनिट देखना चाहते हैं तो मेरे पास एक इसके अंदर यूनिट आती है with very good premium, only 70 lakh rupees. Yes, 70 lakh रुपए के प्रीमियम पे और आपको यहाँ पे चीज़ मिल जाएगी, प्लस वन परसेंट का कमीशन लगेगा। अगर किसी को इसके अंदर बाय करना है, मेरे पास टावर नंबर बी के अंदर एक यूनिट आती है, बिलो फाइव फ्लोर्स की यूनिट है। तो कोई इंसान अगर अपने लिए देखना चाहता है, बहुत ऊपर की यूनिट भी नहीं है, तो ये बेस्ट पार्ट है। तो बिलो फाइव फ्लोर मेरे पास यूनिट आती है। अगर इसके अंदर कुछ वर्किंग करना चाहते हैं, नंबर नीचे दिया गया है, ज़रूर कनेक्ट कर लें। आप ये देखिए जो मैं बता रहा था ना, नीचे के दो लेवल की बेसमेंट, फिर स्टिल और फिर फर्स्ट फ्लोर, तो ये फर्स्ट फ्लोर तक पहुंच चुका है टावर। आप जो बीच वाला टावर देखने की कोशिश करेंगे, और बाकी अगर आप देखेंगे दो फ्लोर की वो स्टिल और फर्स्ट फ्लोर का लेंटर डल रहा है। तो ये है वो रोड राइट हैंड साइड में जो आपको आगे कनेक्ट करेगी, सामने टार की लोकेशन आपको दिख ही रही है। अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ दोबारा, जो सामने वाले टावर हैं उनका व्यू प्रॉपर नहीं आ पाया था, आपको प्रॉपर व्यू अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको आगे लेके चल रहा हूँ। तो अगर मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूँ, बीच में 24 मीटर का रोड निकल जाएगा जो कि सेक्टर रोड है, उसके लिए डीएलएफ भी कुछ नहीं कर सकता। ये रास्ता है तो है, <clears throat> क्योंकि गुड़गांव में ऐसा ही है सर, सेक्टर की प्लानिंग पहले हुई, उसके बाद में इन्होंने लैंड ली, तो अब सेक्टर का जो रोड आएगा वो तो निकलेगा ही। अब डीएलएफ इसको किस तरीके से टैकल करता है वो उसके ऊपर है, पर ये सेक्टर रोड है राइट now तो। और आप देख रहे हैं तो इसमें जो तीन टावर हैं उसमें से दो टावर ऐसे हैं जिनका एक के अंदर तो फर्स्ट फ्लोर हो गया, सेकंड के अंदर मेरे ख्याल से स्टिल चल रहा है, और इसके अंदर तो अभी डिगिंग का काम शायद चल रहा है। सामने आप देख ही रहे हैं, ये आते हैं अडानी के फ्लोर्स, ये टार की लोकेशन। अब टार की लोकेशन अगर मैं आपको बताऊं तो ये टोटल पाँच एकड़ का ही प्रोजेक्ट है, पर पाँच एकड़ के अंदर जैसे इन्होंने दिल्ली का प्रोजेक्ट निकाला था, वो दिल्ली के प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी खासियत यही थी कि दिल्ली के प्रोजेक्ट के अंदर आपको पूरा का पूरा जो क्लब था वो पौने दो लाख स्क्वायर फीट का क्लब था, जो उन्होंने मतलब तीन लेवल की तो उन्होंने आपकी आपकी लॉबी दी थी, लिफ्ट लॉबी, प्लस उसके ऊपर के तीन फ्लोर उन्होंने सेक्रीफाइस किए थे फॉर द क्लब. अंदर का प्रॉपर ग्रीन तो मेंटेन किया ही था, वो भी पाँच एकड़ का है, उसका वीडियो भी जल्दी आपको देखने को मिलेगा तो अंडरस्टैंडिंग लग जाएगी। वो स्क्वायर शेप में था, ये थोड़ा सा ट्रायंगल है, उस हिसाब से टावर एलोकेट होंगे इस लोकेशन पे। पर अगर आप पीछे का व्यू देखेंगे तो पीछे हाई राइज तो भी कोई आने वाला नहीं है। इन फ्यूचर लैंड तो काफ़ी खाली पड़ी है, अगर कोई डेवलपर यहाँ पे लेता है और रेजिडेंशियल लैंड है तो आ सकते हैं। बट अगर मैं आपको बताऊँ ऊपर के फ्लोर लेंगे तो आपको अरावली व्यू पूरा मिलेगा, और लेफ्ट हैंड साइड के फ्लोर्स लेंगे तो फिर आपको सिटी व्यू पूरा मिलेगा, आरवर तो दिखाई देगा ही देगा। तो ये है वो करंट सिनेरियो जिसके अंदर आरवर की कंस्ट्रक्शन ये आती है। अब मैं आपको लेके चलने वाला हूँ एम आर ओसिस जिसके लिए शायद टेन एक्स चेक आए थे, 400 यूनिट के लिए 4000 चेक आ गए थे। तो और ये जो वही 60 मीटर का रोड है, ये 60 मीटर का रोड आगे कनेक्ट हो जाएगा एक्सटेंशन रोड से। तो एक्सटेंशन रोड के मल्टीपल एंट्री और एग्जिट होंगे। आज राइट now ये अभी रास्ता बंद है, बट ये रास्ता खुल जाएगा because कोई भी 60 मीटर का रोड कोई भी प्राइवेट बंदा रोक नहीं सकता, क्योंकि वो गुड़गांव के मास्टर प्लान का रोड है, ठीक है। तो ये 60 मीटर का रोड है, ये प्रॉपर रोड आगे जाके कनेक्ट कर लेगा और ये सीधा एक्सटेंशन रोड के ऊपर जुड़ेगा। मैं आपको लेके चल रहा हूँ, ये राइट हैंड साइड में आप जितना भी लैंड बैंक देख रहे हैं, आप लोगों की जानकारी के लिए ला दूँ कि ये पूरा का पूरा लैंड बैंक एमार ओन करता है। एमार वही डेवलपर है जो दुबई बेस्ड डेवलपर है, आज उसकी पूरी वर्किंग दुबई से है। और जो एमार के आने वाले टाइम के अंदर प्रोजेक्ट्स की वर्किंग है बहुत स्ट्रांग होने वाली है। इस लोकेशन के ऊपर मैं आप, आपको बताऊं, गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन से लेके और एसपीआर लोकेशन तक, एक्सटेंशन से एसपीआर लोकेशन तक एमार आज के टाइम के ऊपर 590 एकड़ से ज़्यादा ओन करता है। 590 एकड़ के अंदर एमार के मल्टीपल प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। और आप जो देख रहे हैं राइट हैंड साइड के अंदर आता है एमार ओसिस, और ये सारी लैंड बैंक खाली पड़ी है अभी। तो यहाँ पर आपको आने वाले टाइम के अंदर मल्टीपल अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट दिखेंगे। आप लोग जानकारी के लिए बता दूं कि एमार डिजी होम के बगल वाली लैंड के ऊपर वर्किंग स्टार्ट हो चुकी है। कभी भी ये लोग डिजी होम लॉन्च कर देंगे। अगर आप लोग उसके लिए पहले से ही कि आपका नंबर आ जाए, आपको चीज़ मिल जाए, तो आप लोगों को लोकेशन तो मैं दिखाई देता हूँ, आप लोग कनेक्ट कर लीजिएगा, आपको बेटर डील। और कोशिश करेंगे जिसका नंबर सबसे पहले आएगा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का, क्योंकि इसके अंदर भी यही देखा गया था, उसी बंदे को मिला था। नीचे आप जो देख पा रहे हैं, इधर के दो टावरों की डिगिंग हो गई है और उधर के आपका बेसमेंट की जो स्लैब पड़ती है वो पड़ रही है, साफ-साफ दिखाई दे रहा है। और राइट हैंड साइड के अंदर जितना भी आप लैंड बैंक देख रहे हैं, जितना भी, वो सारा का सारा एमार का है। एमार ने पीछे प्लॉट काटे हुए हैं, मैं प्लॉट भी आप लोगों को दिखाऊंगा। इसके राइट हैंड साइड के अंदर पहले बंजारा मार्केट हुआ करती थी और वो बंजारा मार्केट अब आगे मूव ऑन करेगी, क्योंकि ऐसा ही होता है कुछ टाइम के बाद वो लोग शिफ्ट कर जाते हैं। पीछे आप देख रहे हैं एमार डिजी होम सेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, सेक्टर 62, ये भी 62 का पार्ट है। तो कंस्ट्रक्शन आप लोगों को कंटिन्यू अब देखने को मिलती रहेगी, क्योंकि ये वीडियो आपके रिपीट होते रहेंगे। हर कोशिश करके 10 दिनों के अंदर, 15 दिनों के अंदर मैं रिपीट करता रहूँगा। तो अगर आपका प्रोजेक्ट आपने इसमें बाई कर रखा है तो I don't think so आपको इससे बेटर कोई चैनल मिलने वाला है जो आपकी बनती हुई चीज़ को दिखाएगा, वो भी ड्रोन से, हर 10 दिन के अंदर फ्री सर्विस है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले। ये जो आप देख रहे हैं डिजी होम के बगल में जो डिगिंग हो रही है और ये जो बने हुए नीचे प्लॉट्स, इन प्लॉट्स को मल्टीपल टाइम ख़रीदा बेचा जा चुका है। आप लोग अगर इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पर ढाई लाख रुपए के आसपास का रेट चल रहा है, कनेक्ट कर सकते हैं, कुछ इन्वेंट्री ज़रूर मिल जाएगी। ये जो राइट हैंड साइड के अंदर डिगिंग हो रही है, ये एम आर डिजी होम के लिए ही पैच निकाला गया है। इसी लोकेशन के ऊपर लॉन्च होगा M R Digi home. M R का डिजी होम ये सक्सेसफुल इनका प्रोजेक्ट है। बेचना स्टार्ट किया था आठ हज़ार रुपये के आसपास। आज के टाइम के ऊपर जो इनका टू बी एच के है चौदह सौ पंद्रह सौ स्क्वायर फीट के आसपास में उसके ढाई करोड़ से ज़्यादा मिलते हैं। मतलब बीस हज़ार रुपये के आसपास का रेट जा चुका है रीसेल के अंदर। रेंटल बहुत अच्छे आते हैं। अब बहुत ही क्लासी प्रोजेक्ट बनाया है अंदर से। हम बात करें फिटिंग्स की, इटालियन मार्बल है। अगर हम बात करें आ, सारे टोटो और ग्रोहो के टॉप इक्विवेलेंट ब्रांड इन्होंने अंदर लगाए हुए हैं। और ये है वो डिजी होम टू की लोकेशन, जिसकी कनेक्टिविटी अपर एक्सटेंशन से होगी। तो आप लोग अगर इसके अंदर कुछ वर्किंग करना चाहते हैं, नंबर नीचे दिया गया है, ज़रूर कनेक्ट कर लें। और सामने आप जो देख पा रहे हैं उस लोकेशन के ऊपर मैं अगला जब वीडियो बनाऊंगा तो फ्रंट वाला एक्सटेंशन कवर करूंगा। अभी मैंने एक्सटेंशन का एक्सटेंशन कवर किया है, जिससे कि आपको, क्योंकि मेजर कंस्ट्रक्शन इसी लोकेशन पे चल रही थी, मुझे लगा इस तरफ से फ्लाई करना चाहिए, इस तरफ से फ्लाई करेंगे और वहाँ पर आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। अब मैं आप लोगों को यहाँ से लेके चलूँगा सेक्टर पैंसठ की तरफ। ये देखिए, ये हम पहुँच गए हैं, ये वो लोकेशन है सामने। पर साथ साथ मैं आप लोगों को ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सेक्टर पैंसठ के अंदर ये जो सामने आपको पैच दिख रहा है ना, चारों तरफ बाउंड्री वॉल हो रखी है, यहाँ पर भी बहुत जल्दी कोई ना कोई नया प्रोजेक्ट आने वाला। साठ मीटर का रोड खुल जाएगा तो आपको साठ मीटर के रोड के आसपास में कमर्शियल एक्टिविटी भी देखने को मिलेगी। अब मैं आप लोगों को यहाँ से राइट करके दिखाता हूँ। ये है वो सारे के सारे एम आर के फ्लोर्स, मल्टीपल यहाँ पर फ्लोर्स बने हुए हैं और एम आर ने ही डेवलप करके बेचे हुए हैं। एक टाइम के ऊपर यहाँ पे छः हज़ार सात हज़ार रुपये का रेट हुआ करता था और आज ये ढाई सौ एकड़ से प्लस की टाउनशिप है इस लोकेशन पे। सामने ड्रम दिखाई दे रहा है, एम थ्री एम का गोल्ड स्टेट दिखाई देता है और स्काई सिटी आप जो देख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच टावर आते हैं M three M gold state के अंदर, सॉरी स्काई सिटी के अंदर, वो बन के पूरे तैयार हो चुके हैं। अभी मैं आप लोगों को लेके चल रहा हूँ उस लोकेशन पे जहाँ पर आगे चल के कौन सा प्रोजेक्ट आपको देखने को मिलेगा। गोल्ड स्टेट का जो पार्ट है, एल्टीट्यूड के नाम से निकाला है, सॉरी एल्टीट्यूड के नाम से प्रोजेक्ट आता है। और अगर मैं आपको दिखाऊं, ये है वो लोकेशन, और करीब लेके चलता हूं ड्रोन को। ये गोल्ड स्टेट का ही पार्ट रहेगा, मतलब इसकी कनेक्टिविटी अंदर से ही ये लोग देंगे। इसकी वजह से इस लोकेशन के ऊपर ये इस जो पैच है इसकी कीमत बढ़ जाती है। और ये अपने आप के अंदर जितने भी टावर अभी तक के इनके बने हुए हैं उसका एक अपग्रेडेड वर्जन आने वाला है। मतलब इसके अंदर ये लोग बोलते हैं सवा लाख स्क्वायर फीट तक का क्लब तो हम इसके अंदर देने वाले हैं, exclusive for this particular location. यहाँ पे जितने भी टावर आपको दिखाई देंगे और साइजेस बड़े निकाले हैं, सैंतीस सौ पचास स्क्वायर फीट का इसके अंदर सबसे छोटा साइज है, तो अल्ट्रा लग्जरी कैटेगरी में निकाला है। नीचे आपको लोकेशन दिखाई दे ही रही होगी।
मैं इधर आ जाता हूँ, ये आपको लोकेशन दिखाई दे रही होगी, ये पूरी की पूरी लोकेशन है। तो इसके सामने कोई हाई राइज है नहीं, और जो जितने पीछे बने हुए हैं हाई राइज वो भी बहुत ऊंची हाइट के नहीं हैं, मतलब एक मिड कैटेगरी की हाइट के हैं। तो इस लोकेशन के ऊपर आएगा। अब मैं आप लोगों को लेके चल रहा हूँ आपका जो ट्रम्प टावर है उसके पास, और कोशिश करेंगे जानेंगे ट्रम्प टावर के ऊपर अभी जो ये पड़ा है बीच में, इस ये किसके ऊपर स्टैंड करता है। और ट्रम्प टावर भी आज के समय के ऊपर कुछ इन्वेंट्री निकल के आई है डेवलपर के पास से, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 12 से 13 करोड़ के पास में आती है। पर अगर किसी को थ्री बी एच के अड़तीस सौ स्क्वायर फीट के आसपास वाला चाहिए तो मेरे पास में अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं वैल्यू बताऊं तो 10 करोड़ के आसपास में मिलता है। अगर कोई इंसान इसके अंदर परचेस करना चाहता है, ट्रम्प टावर अपने आप के अंदर एक लैंडमार्क होगा, because आने वाले टाइम के अंदर, क्योंकि ये गोल्फ स्टेट का ही पार्ट है, आप देख रहे हो ये खाली दो टावर जरूर है पर ये गोल्फ स्टेट का पार्ट है। मैं और थोड़ा अंदर लेके चलता हूँ अपने ड्रोन को, आपको दिखाऊंगा। अभी हम लोग कौन से फ्लोर पे खड़े हैं, ट्वेंटी एट थर्टी फ्लोर के ऊपर खड़े हुए। जो मेरा ड्रोन दिखा पा रहा था thirty one floor, thirty two floors के ऊपर ही है हम लोग। और ये पूरा गोल्फ स्टेट का व्यू आएगा, लाइफ टाइम व्यू रहने वाला है। और मैं अपने ड्रोन को ऊपर ले जाता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर इन लोगों ने वाह भाई वाह, पूरे दो टावरों को मिला दिया है बीच में से, और ऊपर उसका लुक नया आने वाला है। तो देखते हैं, क्योंकि ऊपर पेंट हाउसेज ही हैं, बड़े बड़े साइजेस ही आएंगे, पर इसके अंदर अभी जो मेरे पास में बारह तेरह इन्वेंट्रीज अवेलेबल है। हम लोग अप्रॉक्सीमेटली बत्तीस तैंतीस फ्लोर के ऊपर थे। और ये लोकेशन, ये प्रोजेक्ट अपने आप के अंदर आइकॉनिक प्रोजेक्ट है। और इस तरीके का एक और प्रोजेक्ट आप लोगों की जानकारी में डाल दूं, ओनली 225 यूनिट्स के आसपास में एक और ऐसा ही प्रोजेक्ट इस ही कैटेगरी का। कैटेगरी मतलब this is a branded residency, it is not normal residency. बहुत एलीट, बहुत सुपीरियर, कुछ लिमिटेड लोग ही इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो ऐसे आ, लोगों के लिए ही कुछ एक नया है जो कि सेक्टर 62 के अंदर है। पाइनियर ग्रुप है, उसका नया आने वाला है। सामने जो नीचे आप देख रहे हैं एम थ्री एम का वैसे दाद देनी पड़ेगी, इनकी कंस्ट्रक्शन अपडेट मतलब मैं इतने टाइम से बना रहा था, पीछे तीन महीने के लिए मैं थोड़ा सा आउट हो गया था सिस्टम से, मतलब नहीं बना पा रहा था वीडियो। बट अभी जो मैं देख रहा हूँ तीन महीने बाद इनका प्रोजेक्ट, हर एक प्रोजेक्ट के अंदर कंस्ट्रक्शन सुपर्ब चल रही है। मतलब ये रूट 65 आता था और ये प्रॉपर हाई स्ट्रीट मार्केट है, और आप देखेंगे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये अरवाना की ताज पे बनाया गया है, अरवाना के तरीके से बनाया गया है, पूरा बना दिया, सुपर स्ट्रक्चर कंप्लीट है भाई साहब। मतलब स्पीड एम थ्री एम की कोई रोक नहीं सकता है, एम थ्री एम की स्पीड सुपर्ब है। देखो बनिया साहब हैं, उनको पता है कि क्या करना होता है, कंस्ट्रक्शन जितनी जल्दी करके देंगे लोगों को समझ में आता है जी मेरा माल तो मिल जाए मुझे।
और ये देख रहे हैं आप एम आर के फ्लोर्स, हाई राइज वाले ये फ्लोर्स हैं। यहाँ पर रेंटल काफ़ी अच्छा खासा चल रहा है, पैंतालीस से पचपन हज़ार रुपये टू बी एच के का रेंटल है। तो अगर कोई यहाँ पर अपने रेंटल बाय सेल करना चाहता है तो इन्वेंट्री मेरे साथ शेयर कर सकता है। ये जो वेबसाइट है मेरी बहुत जल्दी ऑपरेशनल होगी, कोशिश यही है। मैं इसके ऊपर अभी कम से कम एक काम तो करने वाला ही हूँ कि वेबसाइट एक्चुअल में ऑपरेशनल ना हो, पर मैं इसके अंदर कुछ ना कुछ ऐसा सोल्यूशन देने वाला हूँ कि आप इस पर जाके अपनी डिटेल फिल कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई इन्वेंट्री है तो वो आप शेयर कर सकते हैं। नीचे लो राइस निकल गया, एम आर का ही था ये। और अभी हम सामने देख पा रहे हैं अरबाना प्रीमियम। इसके अंदर अगर कोई लीज के ऊपर चीज़ लेना चाहता है तो कनेक्ट कर सकता है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको अरबाना की मार्केट दिख रही है और सामने आपको ये रोड दिखाई दे रहा है जो सीधा जाके कनेक्ट कर जाता है सोना रोड से। ये जो आप देख रहे हैं सामने अरबाना की मार्केट है, हाई स्ट्रीट मार्केट है, बहुत प्यारी मार्केट है, पूरी फुल हो गई है। अगर आप देखेंगे ग्राउंड फ्लोर तो कम्प्लीटली सोल्ड आउट है, सारा का सारा सोल्ड आउट मतलब रेंट आउट हो रखा है। पीछे आप होटल देख रहे हैं, इनके जो रूम बने हुए हैं माई डेन और उस तरीके के इनके फ्लोर से, सॉरी अपार्टमेंट, सर्विस अपार्टमेंट बन के तैयार हैं। पीछे इनका हेड ऑफिस बना हुआ है अरबाना बिजनेस पार्क। और अभी मैं आपको जहां लेके चल रहा हूं उसको बोलते हैं आईरियो का ये प्रोजेक्ट है। और आईरियो का इस प्रोजेक्ट के अंदर आज मेरे पास में एक ऐसा पेंट हाउस अवेलेबल है जो शायद आपको जिस रेट में मैं दिला दूंगा मार्केट के अंदर I challenge कि आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि जो साइज इसके अंदर आता है, नीचे देखें कितना बढ़िया इन्होंने ग्रीनरी मेंटेन की हुई है, बहुत बढ़िया ग्रीनरी मेंटेन की हुई है। तो आईरियो का इसके अंदर एक मेरे पास पेंट हाउस आता है, टावर नंबर ए जो लेफ्ट हैंड साइड में निकल गया, ये टावर नंबर बी है। आप सामने अभी मैं आपको टावर नंबर ए की तरफ दिखाता हूँ। यहाँ पे जो पेंट हाउसेस बने हुए हैं ना, ये one two three four five six, six penthouse हैं, उसके अंदर से एक पेंट हाउस मेरे पास अवेलेबल है। और ये आपको दिखाई देता है सेक्टर पैंसठ लैटिट्यूड गोल्ड स्टेट। और यहाँ पर हम आगे टावर नंबर बी की तरफ, यहाँ पे भी जो डबल डबल फ्लोर्स बने हुए हैं वो पेंट हाउसेज ही हैं। और ये टावर नंबर सी आता है इसका। बहुत अच्छी आईरियो ने जितने भी प्रोजेक्ट डिलीवर किए अच्छे डिलीवर किए और अच्छी लैंडस्केपिंग थी, काफ़ी अच्छे से इन्होंने डेंसिटी को मैनेज किया है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डेंसिटी के साथ कोई प्रोजेक्ट लॉन्च करा। और ये वो सेक्टर है जिसको बोलते हैं सेक्टर 67। ये तीन चीज़ों की वजह से मशहूर हुआ था, एक तो एम थ्री एम की अरवाना मार्केट की वजह से, दूसरा आपका आईरियो का ये प्रोजेक्ट आता है, इसके साथ साथ एम थ्री एम का मर्लिन यहाँ आता है। मर्लिन के पीछे आप जो देख रहे हैं वो अंसल के प्लॉट हैं। ये पहले बहुत विवादित रहा था क्योंकि यहाँ पर ना तो इलेक्ट्रिसिटी थी ना कुछ था, बट अब समय के साथ में सारी चीज़ें रिजॉल्व हो गई क्योंकि अंसल वाले खुद ही अवेलेबल नहीं थे। और धीरे धीरे करके यहाँ आर डब्ल्यू बना, आर डब्ल्यू ने कॉन्ट्रैक्ट लिया, अपने पास ताकत ली और ताकत लेने के बाद में और फिर अब इलेक्ट्रिसिटी भी आ चुकी है अंदर। यहीं पे फोरेस्ट डेवलपर का जन्म हुआ। इन्होंने अपने फ्लोर्स बनाए। ये आप मरलिन देख रहे हैं। इसके अंदर भी अगर कोई लीज आउट करना चाहता है, कुछ बाय करना चाहता हो, सेल करना चाहता हो, करेक्ट कर सकता है। सामने आप जो देख पा रहे हैं ये पूरा का पूरा फोर एस के फ्लोर बने हुए हैं। बाकी इंडिविजुअल फ्लोर्स भी लोगों ने बना के बेचे हैं। यहाँ से तिरहान का भी जन्म आप कह सकते हुआ है। लोगों ने यहाँ काफ़ी फ्लोर्स बनाए हैं, बेचे हैं। 300 गज, साढ़े तीन सौ गज के ऊपर, 400 गज के ऊपर फ्लोर्स बना के बेचे हुए हैं। पर फोर एस ने सबसे ज़्यादा यहाँ बेचे हुए हैं। सामने आप बेस्टेक की टाउनशिप देख रहे हैं। तो ये वो लोकेशन है सेक्टर 67 की, जो बहुत अच्छे रेट के ऊपर आज से दो साल पहले यहाँ पे मिला करता था रेट। प्लॉट का रेट पचपन साठ हज़ार रुपये होता था और आज यकीन नहीं करोगे आप कि यहाँ पर दो लाख रुपए की बातें होती हैं प्लॉट की। क्योंकि पहले क्या था, अनसर्टेनिटी थी, लाइट नहीं थी, रोड्स अच्छे नहीं थे। अब लाइट भी आ गई है और रोड्स की वर्किंग भी आर डब्ल्यू करवा रहा है। आ, तो अभी मैं आप लोगों को जो नीचे दिखा रहा हूँ इसको आप ज़रूर गौर से देखिए। ये आ, वो लोकेशन है जहाँ पर बहुत बड़े लेवल के ऊपर, मतलब छोटा मोटा नहीं, आईएफसी जितने फ्लोर की हाइट का इस लोकेशन के ऊपर एक ऑफिस टावर आने वाला है और लाइसेंसिंग की वर्किंग चल रही है, नीचे डिगिंग का काम हो रहा है। हमें अंडरस्टैंडिंग है बहुत जल्दी आ जाएगा। सामने आप देख रहे हैं बीपीटीपी का है ये बना हुआ फ्लो अपार्टमेंट्स, ये जॉय स्ट्रीट आ जाता है। और अभी मैं अपना ड्रोन नीचे उतार रहा हूँ और बात करते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और जो जितनी जानकारी मैंने आपको दी एक्सटेंशन और अपर एक्सटेंशन के ऊपर, शायद आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और ना पसंद आई हो तो सुझाव ज़रूर अपने दीजिएगा। डिसलाइक करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं जब मोदी जी की किसी ने नहीं सुनी कि 400 आने थे, पर उनके नंबर भी कम आए हैं। पर कोई बात नहीं, सत्ता में तो वही रहेंगे। मोटा मोटा कहने का मतलब ये है कि आप स्वतंत्र हैं लाइक और डिसलाइक करने के लिए। अगर आपको पसंद आता है मेरा कंटेंट और इस तरीके का कंटेंट और देखना चाहते हैं, अगले एक महीने के अंदर मैं पूरा गुड़गांव कवर करने वाला हूँ। एवरी डे एक वीडियो आने वाला है, तो आपको मज़ा आ जाएगा। साथ साथ सोना भी कवर करूँगा, साथ साथ मानेसर भी लेके चलूँगा, द्वारका एक्सप्रेस पे सब कुछ कवर करने वाला हूँ। तो चैनल सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको मिलती रहे सारी जानकारी। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। जय हिंद।